साथियों नमस्कार। गुणा करने की बहुत ही बेहतरीन ट्रिक आज की वीडियो के ज़रिए आप लोगों को गुणा करना सिखाया जाएगा। देखिए, जब आप लोगों को गुणा करना हो पाँच से, है ना, किसी संख्या को गुणा करना हो पाँच से, संख्या सम है तो क्या रूल काम करेगा, अगर संख्या विषम है तो क्या रूल काम करेगा। पहले पाँच का सिखाऊंगा, फिर पच्चीस का और फिर एक सौ पच्चीस का सिखाऊंगा, और फिर आप उसे आगे तक भी फॉलो कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। जैसे कि यहाँ पहला नंबर दिया हुआ है, सम संख्या हो और पाँच से गुना करना हो तो कौन सा रूल आपको लगाना है हमेशा, है ना। धीरे धीरे मैं सभी प्रकार की ट्रिक आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आप लोगों तक ऐसे बेहतरीन तरीके पहुँच सकें। देखिए, आपको करना क्या है, जब पहले वाली संख्या सम हो और दूसरा आपको पाँच की गुना तो करना ही है, आपको पहले वाली संख्या का हमेशा आधा करना है। अब अड़तालीस है, इसका आधा कितना हो जाएगा, चौबीस, है ना। अगर पाँच से गुना करने के लिए बोला है तो एक जीरो और लगा देना, यही इसका गुणनफल हो जाएगा। क्योंकि पाँच से आपको क्या बनाना है, दस बनाना है। अगर पच्चीस से गुना करने के लिए बोले तो आपको सौ बनाना है, यानी आपको चार से भाग देना है। अगर वो बात करें एक सौ पच्चीस की कि एक सौ पच्चीस, तो आपको फिर ऐसी कंडीशन में एक हज़ार बनाना है, यानी आपको एक हज़ार बनाना है। और सीधा सीधा मैं आप लोगों को तरीका बता रहा हूँ, जब भी पाँच की गुणा करने के लिए बोले तो संख्या का आधा कर लेना, बस लास्ट में एक जीरो उसके साथ में रख देना, ये पक्का सॉल्यूशन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ दे रखा है चौंसठ गुना पाँच, तो डायरेक्टली चौंसठ का आधा कर दो, कितना आ जाएगा बत्तीस। पाँच से भाग देने के लिए बोला, एक जीरो और लगा दो बस, ये है ना। पाँच से गुना करने के लिए बोला है ना, तो गुना करने का रूल यही है, संख्या का आधा कर लो और उसके साथ में आप जीरो और रख लीजिए। चलिए और फॉलो करते हैं इसको। चवालीस गुना पाँच है, चाहो तो आप कैलकुलेटर से या फिर किसी अन्य तरीके से भी इसे ला सकते हो, है ना। चवालीस गुना पाँच है, चवालीस का आधा किया कितना आया बाईस, पाँच से गुना करना है ना तो एक जीरो लगानी है बस, दो सौ बीस हो जाएगा। जैसे कि अंठानवे गुना पाँच है, अट्ठानवे का आधा कर लीजिए, कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन यानी उनचास, एक जीरो बढ़ा दो, ये इसका गुणनफल आएगा। आशा करता हूँ ट्रिक बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी। अठासी गुना पाँच करना है, अठासी का आधा कितना होता है फोर्टी फोर, चवालीस, एक और जीरो लगा दो क्योंकि पाँच से गुना करना है, तो ये आपका हो जाएगा चार सौ चालीस। अगर कभी संख्या बढ़ी आ जाए तो किस प्रकार से करना है, जैसे कि यहाँ आठ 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 दिया हुआ है, तो आपको ऐसी कंडीशन में क्या करना है, हमेशा आधा ही करना है। जब पाँच का आप लोगों से गुना करने के लिए बोले तो ये कितना हो जाएगा चार चार चार, इसका आधा चार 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 हो जाएगा, है ना, और एक जीरो लगा देना। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है इसका गुणा करने का। ये तो था जब सम संख्या हो। अगर आपको विषम संख्या दे रखी है और पाँच से गुना करने को बोला जाए कि विषम संख्या है हमारी, पाँच से गुना करना है, तो कौन सी ट्रिक काम करेगी। देखिए हमेशा विषम संख्या करना आधा ही है, करना आधा ही है। जैसे कि यहाँ मान के चलना, यहाँ दे रखा है आपको, ये दे रखा है नवासी। अब नवासी का आधा कितना होता है, देखिए आठ का आधा हो जाएगा चार और नौ का आधा हो जाएगा चार, यानी चवालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। बस आप लोगों को ये पॉइंट हटा देना है इससे, बस ये पॉइंट हटा देना है। तो अगर इनका गुना करेंगे तो चवालीस पॉइंट पाँच की जगह चार सौ पैंतालीस आ जाएगा। हमेशा ये मान के चलना कि पॉइंट आया है, ये भूल ही जाना आप ऐसे सवाल में, भूल जाना कि पॉइंट भी था। जैसे कि यहाँ पिछहत्तर गुना पाँच दे रखा है, पिछहत्तर का आधा करिए कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सैंतीस पॉइंट पाँच, सैंतीस पॉइंट पाँच आया। अब ये मान के चलो, भूल जाओ पाँच की गुना में ये भूल जाओ कि बीच में कहीं कोई पॉइंट भी था, तो डायरेक्ट इसका उत्तर कितना आ जाएगा तीन सौ पिछहत्तर। चाहो तो आप गुना करके देख लो, इतना ही आएगा, ठीक है ना। अगला जैसे कि यहाँ पर पैंसठ गुना पाँच दे रखा है, तो पैंसठ का आधा करो, पैंसठ का आधा दिमाग से कर दो, बत्तीस पॉइंट पाँच आएगा, है ना। और बत्तीस पॉइंट पाँच अब पाँच से गुना करना है तो भूल जाओ कि इसके बीच में पॉइंट भी था। फिर इसका गुणनफल कितना है तीन सौ पच्चीस। तो पाँच से अगर विषम संख्या को गुना कर रहे हो ना तो भूल जाओ दशमलव को कि ये भी था। अगर सतासी गुना पाँच है, जैसे सतासी, ये कितना हो जाएगा सतासी यानी तैंतालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। तो मैंने बोला जब विषम संख्या को पाँच से गुना कर रहे हो ना, है ना, तो आधा करने के बाद पॉइंट में बात आएगी तो पॉइंट को भूल जाओ, डायरेक्ट इसका उत्तर कितना आएगा चार सौ पैंतीस आएगा। चाहो तो आप चेक करके भी देख सकते हो, ठीक है दोस्त। आशा करता हूँ अच्छे से समझ में आया होगा। आगे बात करते हैं जब सम संख्या दे रखी हो और आपको पच्चीस से गुना करना हो, पच्चीस से। अब मैंने आपको बताया था कि अगर सिंगल पाँच से गुना करना है तो एक जीरो अंत में आती है, अगर पच्चीस से गुना करना है तो देखिए पच्चीस से गुना करने पर आपको क्या करना पड़ेगा, पच्चीस से गुना, क्योंकि पाँच गुना पाँच के रूल में टूटेगा, तो अंत में दो जीरो रखनी है आपको, लेकिन भाग किससे देना है, जब एक पाँच था तो दो दो से भाग दे रहे थे, है ना, अब दो पाँच है तो चार से भाग देंगे, जाहिर सी बात है, है ना। अब यहाँ अट्ठासी को हम चार से भाग देंगे, ना कि दो से भाग देंगे। अट्ठासी को चार से भाग दे दो डायरेक्ट ही, है ना, कितना जाएगा, चार से भाग देंगे, चार दूना आठ, चार दूना आठ। और यहाँ आपको कितनी जीरो लगानी है, क्योंकि एक पाँच के लिए कितनी जीरो थी, एक जीरो, दो पाँच के लिए दो जीरो, तो डायरेक्ट दो जीरो आ जाएगी। ये वाला बिल्कुल सिंपल हो गया भाई, है ना। जैसे कि यहाँ दे रखा है बारह सौ बत्तीस गुना पच्चीस, अब इस बारह सौ बत्तीस को आप चार से भाग दीजिए, कितना जाएगा, चार तिया बारह, ठीक है ना, चार तिया बारह, ना जाने की जीरो लग जाएगी, चार अट्ठे बत्तीस, है ना, पच्चीस है ना तो दो जीरो और लगा दो, ये बिल्कुल सिंपल हो जाएगा। पेन कलम उठाने की भी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी कैलकुलेशन और मजबूत हो जाएगी। जैसे कि बारह सौ छत्तीस दे रखा है, बारह सौ छत्तीस को आप चार से भाग दीजिए, चार तिया बारह, ना जाने की जीरो, चार नाम छत्तीस, पच्चीस है ना, एक पाँच के लिए दो जीरो, दो पाँच के लिए एक पाँच के लिए एक जीरो, दो पाँच के लिए दो जीरो। ये वाला बिल्कुल सिंपल है, ये वाला बिल्कुल आपकी समझ में आ गया होगा। जब आपको 25 से गुना करनी हो तो 25 से गुना करने के लिए दी गई संख्या जो प्रारंभिक संख्या है उसे आप मन ही मन चार से भाग दे दो और लास्ट में दो जीरो लगा दो, बस आपका गुणनफल आ जाएगा आपके सामने। आगे बात करते हैं, जब संख्या में 125 से गुना करना हो तब क्या काम होगा। अगर 625 से करना है तो एक और पाँच की गुना हो जाएगी, 625 से करना है तो। अब 125 से गुना किस प्रकार से करना है आपको, एक पाँच दो पाँच तीन पाँच, यानी पाँच पाँच पाँच। अंत में आपको कितनी जीरो लगानी है, तीन जीरो लगानी है। एक पाँच की बात थी तो मैं दो से भाग दे रहा था, दो पाँच की भाग बात आई तो मैं चार से भाग दे रहा था। अब तीन पाँच की जो बात आई है तो मैं यहाँ भाग दूंगा इसमें आठ से। जब भी आपसे बोले कि 125 गुणनफल 125 से, मतलब 125 से गुणन, गुणा करके गुणनफल लाना है, तो 125 में आपको याद रखना है कि 8 का भाग देना है प्रारंभिक संख्या को और अंत में तीन जीरो रख देना है बस। अब इसे मैं 8 से भाग दूंगा तो 8 एकम कितना, 8 है ना। अब 125 से मुझे गुना करना था, ठीक है, तीन जीरो रख देता हूँ, एक दो तीन। कोई स्पीड नहीं है जो इतनी जल्दी निकाल के दे दे इसे। जैसे कि यहाँ सोलह सोलह का आधा कर लीजिए, बड़ी संख्या भी हो सकती है, मे बी कितनी बड़ी संख्या क्यों ना हो, हमेशा आपको आठ का भाग देना है। आठ का भाग देकर आपको अंत में तीन जीरो लगा देनी है जब भी 125 की बात आएगी। तो आठ का भाग दीजिए, आठ दूना कितना आया सोलह, एक दो तीन, ये आ गया इसका गुणनफल, ठीक है ना भैया। कोई ज़्यादा आपने इसमें मेहनत भी नहीं की। इसे दीजिए आठ से भाग, कितना जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, आठ एकम आठ, कितनी जीरो लगाऊं, पाँच गुना पाँच गुना पाँच है ना, एक दो तीन, एक पाँच के लिए एक जीरो, दो पाँच के लिए दो जीरो और तीसरे पाँच के लिए मैंने कितनी जीरो लगा दी, तीन। तो ये भी इकहत्तर हज़ार इसका बिल्कुल राइट आ जाएगा। और भी प्रैक्टिस कर लो इस पर, practice is the key of success. दो सौ अट्ठासी गुना पच्चीस है एक सौ पच्चीस, तो आप पहले इसे सॉल्व कर लेते हैं। दो सौ अट्ठासी में आठ से भाग दिया, आठ तिया कितना हो गया, आठ तिया आप कहेंगे सर चौबीस हो गया, कितने बच के चार, आठ छः अड़तालीस, छत्तीस बार कट जाएगा, तीन जीरो लगा देता हूँ, एक दो तीन, ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बत्तीस में आप लोग आठ से भाग दीजिए, आठ चौक बत्तीस, एक दो तीन जीरो, ये आपका उत्तर है दोस्तों, ठीक है ना। अब यहाँ पे आया तेरह सौ छियानवे गुना एक सौ पच्चीस, तेरह सौ छियानवे में आठ का भाग दीजिए, आप कहेंगे सर आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, ठीक है ना, आठ एकम आठ कितने बचे भाई, तो आप कहेंगे सर पाँच बचे, पाँच बचे उनसठ हो गए। आठ सत्ते कितना हो जाएगा, आठ सत्ते छप्पन हो जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, कितने बचे, तीन बचे, छत्तीस हो गए, है ना, छत्तीस हो गए, पूरा पूरा भाग जाएगा नहीं, आठ चौक बत्तीस, है ना, बत्तीस चार बचे, आठ पन्ना चालीस ही आ जाएगा, एक सौ।
चौहत्तर पॉइंट पाँच, एक सौ चौहत्तर पॉइंट पाँच। कितनी जीरो लगानी है मुझे? आप कहेंगे सर तीन जीरो लगानी है, लेकिन एक यहाँ पॉइंट पहले से है। अगर किसी संख्या में पॉइंट पहले से हो तो जीरो की संख्या आपको दो लगानी है बस। ये आपका गुणनफल आपके सामने मिल जाएगा एक सौ चौहत्तर, है ना, पाँच, और ये रहा इसका बिल्कुल राइट आंसर। आशा करता हूँ आपकी समझ में आया होगा, बिल्कुल आया होगा, क्योंकि मैंने समझाया ही ऐसा है, समझ में तो बिल्कुल आया होगा। अगर समझ में आया है ना, चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। फिलहाल थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।